Hello everyone, welcome back to Saksham family. और आज मैं आप सभी लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। जितने भी लोग सक्षम अकादमी से जुड़े हुए हैं, चाहे वो ऑनलाइन माध्यम से हों, चाहे वो हो ऑफलाइन माध्यम से, आप लोगों की बदौलत जो आज हमारी फैमिली है वो मोर देन थाउजेंड की हो चुकी है। इसलिए आप सभी लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा। हालांकि ये एक बहुत बड़ा नंबर नहीं है, लेकिन शायद हम लोगों के लिए ये बहुत बड़ी बात है। उससे भी बड़ी बात मैं आप लोगों से जो डिस्कस करूंगा, हमने अभी तक चैनल पे इतनी सारी वीडियोस अपलोड की हैं, नोटिफिकेशन से लेकर या फिर जो स्टडी से रिलेटेड कोई वीडियोस होती हैं, लेकिन आज तक उन वीडियोस में एक भी डिसलाइक नहीं आया है। हालांकि हो सकता है फ्यूचर में ये डिसलाइक आए, लेकिन अभी तक वीडियोस में कोई भी डिसलाइक नहीं आया है। इससे बड़ी बात शायद हमारे लिए कोई और हो भी नहीं सकती है। इससे पता चलता है कि जितने भी मेंबर्स हैं, जितने भी लोग हमसे जुड़े हुए हैं, वो सारे के सारे सीरियस कैंडिडेट हैं, वो सारे के सारे वो लोग हैं जिनको ज़िंदगी में कुछ करना है, वो सारे के सारे वो लोग हैं जिनको दूसरे की टांग खींचनी नहीं आती है। आप सभी लोगों के मैं कमेंट पढ़ता हूँ, जितने भी लोग कमेंट करते हैं या फिर जिनकी भी कोई क्वेरीज होती है, मैं कोशिश करता हूँ सबके कमेंट रिप्लाई करने का। आज तक मुझे ऐसा कोई भी कमेंट नहीं दिखा है, नेगेटिव टाइप का कमेंट कोई नहीं दिखा है जिसमें लेग पुलिंग वाली कोई बात हुई हो। आप लोगों के कमेंट में हमेशा एक ऑनेस्टी होती है, एक रिस्पेक्ट होती है। शायद इससे बड़ी बात हमारे लिए कुछ भी नहीं हो सकती है। ये चैनल आपका है, जैसे आप चाहेंगे हम आपके अकॉर्डिंग आपके लिए चैनल पे मैटर लेके आएंगे। आगे भी जितना हमसे बन पड़ेगा आप लोगों के लिए कोशिश करेंगे अच्छे से अच्छा मैटर, अच्छे से अच्छा कंटेंट चैनल में प्रोवाइड करवाने का। तो आज हम यहाँ पे बात करेंगे फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स के बारे में, जो आपकी उत्तराखंड vandaroga एग्ज़ाम होना है उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। लेकिन आज उस चीज़ को शुरू करने से पहले कुछ क्वेश्चंस थे जो हमने लास्ट टाइम अटैम्प्ट किए थे, लेकिन उनमें थोड़ी बहुत मिस्टेक हो गई थी। That is why I always tell you, your feedback is very important for we people, because after giving your feedback we can improve ourselves. जहाँ पे भी कोई प्रॉब्लम होती है आप लोग हमें फीडबैक दें, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं कि यहाँ पे ये मिस्टेक है, सो that कि हम उसमें इम्प्रूव कर सकें। आपके जो कमेंट होते हैं वो हमें मोटिवेशन देते हैं। और लास्ट टाइम यहाँ पे दो क्वेश्चन मिस्टेक हो गए थे, उसके लिए मैं आपसे अपॉलोजी चाहूँगा। और उन चीज़ों को पहले यहाँ पे करेक्शन कर लेते हैं, then उसके बाद हम आगे के आज क्वेश्चन करेंगे। तो इसका जो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन था हमारा कि किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध चालक के किन कारकों पर निर्भर करता है। स्पेसिफिक रेजिस्टेंस की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि स्पेसिफिक जो रेजिस्टेंस होता है वो कंडक्टर के किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है, किसी भी कंडक्टर का।
तो देखिए यहाँ से ये, ये वाले क्वेश्चन है, तो यहाँ से इस टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। जैसे इसके लिए जो आपको फॉर्मूला याद रखना है उसके लिए यही फॉर्मूला रहेगा, R equals to rho L by A. तो यहाँ पे जो ये फॉर्मूला है, यहाँ पे ये जो रो है ये आपका डिनोट करता है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस को। ये एस आर मैं यहाँ पे डिनोट करता हूँ, ये स्पेसिफिक रेजिस्टेंस को यहाँ पे शो कर रहा है। और जो ये रो होता है, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस होता है, ये हमेशा डिपेंड करता है कि पदार्थ की प्रकृति कैसी है, मतलब नेचर कैसा है मैटर का। इट मीन्स आपके पास सिल्वर है, आपके पास कॉपर है, आपके पास एल्यूमिनियम है, ये सभी आपके पास different different kind of material हैं और इनकी जो कंडक्टिविटी होती है वो भी अलग-अलग होती है, जैसे कि आपको ये मालूम होगा। जैसे सिल्वर की जो कंडक्टिविटी होती है वो सबसे हाईएस्ट होती है, सभी को मालूम होगा। चांदी सबसे ज़्यादा चालकता इसके अंदर होती है, जो फ्लो ऑफ चार्जेस होते हैं वो इजीली इसके अंदर फ्लो कर सकते हैं। तो इट मीन्स इसका जो प्रॉपर्टी है इस मैटर की, इसका जो इंटरनल स्ट्रक्चर है कि भैया वो किस चीज़ से मिलके बना हुआ है, तो ये इसके ऊपर डिपेंड करता है। तो हमेशा ध्यान दें कि जो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस होता है काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये करेगा आपका नेचर ऑफ मैटर पे डिपेंड कि भाई पदार्थ की प्रकृति कैसे है, किस चीज़ से मिलके वो बना हुआ है, ये इसके ऊपर डिपेंड करता है। इसी में दूसरा क्वेश्चन मैं एक और दे देता हूँ आपके पास कि जो रेजिस्टेंस होता है, अभी कभी आपके पास आ गया, लेट सपोज मैं इसी में थोड़ी चेंजेस कर देता हूँ, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस मैं यहाँ पे हटा देता हूँ, मैंने रेजिस्टेंस कहा, simple the resistance of a conductor depends on what factors, कि कोई प्रतिरोध जो होता है वो चालक के किस चीज़ पे डिपेंड करेगा। तो यहाँ पे जो इसका आंसर होगा तब आपका ये वाला आंसर हो सकता है ऑल दीज. भाई ये लंबाई के ऊपर भी डिपेंड करेगा, क्योंकि ये रेजिस्टेंस है ना, तो ये रेजिस्टेंस कितनों के ऊपर डिपेंड कर रहा है, लंबाई के ऊपर डिपेंड कर रहा है, एरिया के ऊपर डिपेंड कर रहा है, और ये आपके पास है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, इसके ऊपर भी ये डिपेंड कर रहा है। तो जब आपके पास रेजिस्टेंस गिवन हो कि रेजिस्टेंस किसके ऊपर डिपेंड करता है, तो फिर आपका हो जाएगा ऑल दीज. तो परसों यही छोटी सी मिस्टेक मुझसे हो गई थी, तो इसको करेक्शन कर लीजिएगा। मैं नहीं चाहता हूँ कि आपका मेरी वजह से कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में गलत हो, क्योंकि जब सामने बैठे हुए रहते हैं तो वहाँ से फीडबैक बहुत जल्दी मिल जाता है, लेकिन जब इस टाइप्स की वीडियो जो शूट कर रहे होते हैं तो उस टाइम फीडबैक देने वाला कोई नहीं होता है, तो कुछ ना कुछ मिस्टेक्स हो जाती हैं। एंड you know that कि ह्यूमन एरर हो ही जाती हैं, तो कोशिश करेंगे कि इस टाइप की एरर ना हो, लेकिन एज ऑलवेज जो भी मिस्टेक्स होंगी उन्हें सॉल्व आउट करने की पूरी कोशिश करूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें क्या था कि कौन सी सदिश राशि है, ये मैंने आपको कहा था, काफ़ियों के अच्छे इसमें कमेंट्स आए थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो आंसर होना है वो इनमें से कोई नहीं है। अब अक्सर हम लोग क्या सोचते हैं, हम लोग सोचते हैं भाई कि कोई भी चीज़ है, माना ये कोई एक कंडक्टर हो गया, यहाँ पे हमने यहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज हो गया, ये पॉजिटिव है नेगेटिव है, तो करंट हमेशा पॉजिटिव से फ्लो करेगी, यही हम सोचते हैं। इलेक्ट्रॉन हमेशा नेगेटिव तरफ मूव करते हैं, अगर इस तरफ जा रहा है चार्ज इस तरफ फ्लो कर रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन आपके इस तरफ फ्लो करते हैं। चलिए इसको भी अगर थोड़ी देर के लिए हम भूल जाएं तो हम ये सोचते हैं कि भाई ये सदिश राशि है, इट मीन्स वेक्टर क्वांटिटी है जिसमें एक नंबर्स होता है, जैसे हमने कहा टू एम्पियर, हमने कहा टू एम्पियर, तो क्या हम कभी ये कहते हैं टू एम्पियर साउथ, क्या हम ये कहते हैं कभी टू एम्पियर नॉर्थ? नहीं कहते हैं, मतलब हम यहाँ पे डायरेक्शन की हम कभी बात नहीं करते हैं।
लेकिन फिर भी हम ये सोचते हैं कि भाई इसका तो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन की तरफ तो मूव करेगा ना, पॉजिटिव से हम बात करेंगे तो ये पर्टिकुलर डायरेक्शन की तरफ मूव करेगा। अगर मैं इसको जस्ट इसकी रिवर्स कर दूं, इसकी पोलरिटी, इसको अगर मैं माइनस कर दूं ऊपर और इसको नीचे प्लस बना दूं, तो फिर ये करंट की जो डायरेक्शन होगी वो नीचे से फ्लो करेगा इस डायरेक्शन से। तो हमें लगता है कि ये जो है एक सदिश राशि है, मतलब इसमें एक पर्टिकुलर एक डायरेक्शन की तरफ ये मूव कर रहा है। हालांकि ये ऐसा नहीं होता। जब आप इलेवेंथ क्लास में जाएंगे, लॉ ऑफ वेक्टर्स आप पढ़ते हैं, लॉ ऑफ वेक्टर एक्चुअल में बताता है कि कौन सी सदिश राशि है, कौन सी अदिश राशि, यानी कौन सी वेक्टर क्वांटिटी और कौन सी नॉन वेक्टर क्वांटिटी, यानी स्केलर क्वांटिटी हम जिसे कह सकते हैं। तो हमेशा ध्यान दें कि ये जो लॉ ऑफ वेक्टर होता है आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके सिलेबस में नहीं है। बस आप इतना ध्यान दीजिए, जो विद्युत धारा है या विद्युत आवेश है, ये दोनों के दोनों आपके सदिश राशि नहीं है, तो इनमें से कोई नहीं इसका आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं, ये आपके लिए एज अ होमवर्क क्वेश्चन है। यदि प्रकाश की किरण कांच की सतह पर लंबवत आपतित होती है तो उसका अपवर्तन कोण का मान क्या होगा। इंग्लिश मीडियम वाले ध्यान दें कि हम बात कर रहे हैं यहाँ पे कि भाई कोई भी आपके पास लेट सपोज ये कोई एक स्लैब है, ग्लास है आपके पास, यहाँ पे लंबवत आपतित हो रही है, इट मीन्स परपेंडिकुलर हम इसमें क्या कर रहे हैं, कोई रेज परपेंडिकुलर आती है। हालांकि आपने देखा होगा हम कभी इस टाइप से कुछ रेज डालते हैं, इस टाइप से ऐसे ही सभी करते हैं। अगर ये ऐसे ना हो कि अगर हम इसको ऐसे यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इंसिडेंट करवा रहे हैं, आपतित करवा रहे हैं, तो फिर अपवर्तन कोण क्या होगा, इट मीन्स जो इसका रिफ्रैक्टिव, रिफ्रैक्टिव एंगल जो होगा वो क्या होगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, आपको इसका आंसर पता होना चाहिए। देखिए मैं यहाँ पे आपको कोशिश करूंगा जितने भी क्वेश्चन करवाऊंगा थोड़ा सा, थोड़ा सा टेढ़े टाइप के हों, इट मीन्स थोड़ा सा अलग हों, क्योंकि मैं ईजी क्वेश्चन मैं आपको नहीं करवाना चाहता। ईजी आप कहीं से भी कर लोगे, ईजी क्वेश्चन आपको बहुत जगह मिल जाएंगे, आपको समझ में भी आ जाएंगे। मैं कोशिश करता हूँ कि आपको ऐसे क्वेश्चन यहाँ पे करवाऊँ जो बहुतों के लिए थोड़ी टफ लगे, अदरवाइज यहाँ पे आप लोग जो ईजी क्वेश्चन होते हैं वो कहीं पे भी जाके कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन जो है आंसर इसका कमेंट बॉक्स में जरूर दें। एक ही क्वेश्चन था जिसमें एक कन्फ्यूजन थी, कन्फ्यूजन ये थी कि जो मैंने आपको इसका आंसर बताया था, मैंने बताया था कि रेटिना के आगे इसका फॉर्मेशन होता है, लेकिन ये गलत है, रेटिना के आगे इसका फॉर्मेशन नहीं होता है। क्यों नहीं होता है ये मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपको मालूम है कि ये हमारी एक इरिस होती है और इस इरिस के अंदर होती है यहाँ पे प्यूपिल। ये इरिस हो गई बाहर वाला जिसे हम परितारिका बोल रहे हैं, ये प्यूपिल हो गया। प्यूपिल का काम क्या होता है, जो लाइट एंटर होती है आंखों के अंदर, आइस के अंदर, उसको कंट्रोल करने का काम प्यूपिल करती है। हो सकता है आपको कहीं परितारिका मिले, लेकिन हमेशा ध्यान दें NCERT में जो लिखा हुआ है उसी को फॉलो करना है, और NCERT में लिखा है कि जो ये है ये आपको कंट्रोल करेगा। देखो ये होता क्या है ना कि पढ़ने के बाद मतलब अलग निकल जाते हैं। हो सकता है आप पढ़ो तो आपका मतलब कुछ और निकल जाए, आप पढ़ने के बाद नीचे की चीज़ें ठीक से ना पढ़ो तो इस टाइप से क्या होती हैं चीज़ें चेंज हो जाती हैं। तो इन चीज़ों से थोड़ी बचना है, ठीक से चीज़ें पढ़नी है। बाकी यहाँ पे कैसे होगा ये मैं आपको सारी चीज़ें बता देता हूँ कि यहाँ से लाइट एंटर हो रही है, ये आपका यहाँ पे लेंस होगा, कॉन्वेक्स मिरर की हम बात कर रहे हैं।
और कॉन्वेक्स लेंस की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। बाकी यहाँ पे आपका होगा दृष्टिपटल, जिसे हम कहते हैं रेटिना। और हमेशा ध्यान दें कि रेटिना पे आपका जो होता है इमेज का फॉर्मेशन होता है। अब देखिए दो चीज़ हमेशा ध्यान दें, दो चीज़ें आपको यहाँ पे समझनी है। एक आपने समझी है फार साइडनेस, दूसरी समझी है नियर साइडनेस, मतलब आपने समझा है निकट और आपने समझा है दूर के बारे में कि निकट दृष्टि दोष में क्या होता है, दूर दृष्टि दोष में क्या होता है। अब देखो निकट में क्या होता है, जब निकट की हम बात करते हैं तो निकट दृष्टि में आपको निकट की चीज़ें दिखाई देती हैं, दूर की चीज़ें आपको इसमें नहीं दिखाई देती हैं। जब दूर दृष्टि की हमने बात की, बोले तो फार साइडनेस की हम बात करते हैं, तो यहाँ पे आपको जो निकट की चीज़ें होती हैं वो आपको नहीं दिखती हैं, दूर की चीज़ें आपको दिख जाती हैं। अब मेरी एक चीज़ गौर से सुनिएगा और यहाँ से आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जब भी हम बात कर रहे होते कि भाई किसी को दूर की चीज़ दिख रही है, जब आपको दूर की चीज़ दिख रही होती है इट मीन्स आपका जो इमेज का फॉर्मेशन होता है वो रेटिना के कहीं इस तरफ हो रहा होगा, रेटिना के बाद हो रहा होगा, रेटिना के पीछे हो रहा होगा। तो ये रेटिना है, यहाँ पे आपका इमेज का फॉर्मेशन हो रहा है लेकिन आपको दूर दिखाई दे रहा है। देखिए 25 सेंटीमीटर आदमी की जो है वो ह्यूमन आइज देख सकता है, मतलब नॉर्मल जो आंखों की रोशनी जिसे हम कहते हैं या समंजन क्षमता हम जिसे कहते हैं, समंजन क्षमता तो नहीं कह सकते हम उसे, आ, अब पर्टिकुलर उसका मुझे हिंदी में नाम ध्यान नहीं आ रहा है। 25 सेंटीमीटर तो आप, आप किसी चीज़ को देख सकते हैं, वो आंखों की कैपेबिलिटी होती है। तो यहाँ पे क्या ध्यान देना है आपको कि देखिए जब भी हम दूर की बात करते हैं कि दूर आपको दिखाई दे रहा है, इट मीन्स जो आपका इमेज का फॉर्मेशन हो रहा है वो रेटिना के बैक साइड हो रहा है, इस तरफ हो रहा है। और जब आपको निकट दिखाई दे रहा है, निकट दिखने का मतलब हो जाता है आपका कि भाई आपका जो इमेज का फॉर्मेशन हो रहा है वो रेटिना के पहले हो रहा है। तो रेटिना के पहले हो रहा है तो मतलब आप निकट देख पा रहे हैं, रेटिना के बाद हो रहा है इट मीन्स इसको दृष्टिपटल कहते हैं, दृष्टिपटल के बाद हो रहा है इट मीन्स आप दूर की चीजें देख पा रहे हैं। दो चीजें क्लियर हैं। अब आ जाते हैं हम अपने क्वेश्चन में। अब इसने कह दिया यहाँ पे कि भाई 25 सेंटीमीटर से कम दूरी पर रखी वस्तुएं स्पष्ट नहीं देख पाते। क्यों? क्योंकि देखिए लेट सपोज आप यहाँ पे बैठे हुए हैं, ये आप हैं, यहाँ पे आपने कोई एक कोई ये नोटबुक आपने यहाँ पे उठाई हुई है, ये आप यहाँ पे बुक पढ़ रहे हैं। नॉर्मल जैसे 25 सेंटीमीटर तक आप इसको देख पाते हैं। आप जब इसको बुक को आगे की तरफ ले आए, आप थोड़ी आगे आपने कर लिया, ये जैसे आप अगेन यहाँ पे हो, अब आपने ये बुक थोड़ी और आगे कर ली यहाँ पे, तो अब आप इसको नहीं देख पाओगे। नहीं देख पाते। नॉर्मली भी आप ऐसे भी सोच सकते हैं, कोई बुक आप पढ़ रहे हैं 25 सेंटीमीटर तक, अगर आप उसको और आगे आंखों के सामने ले आओगे तो उसके बाद आप उसे नहीं पढ़ पाते हैं, आंखों में बड़ा स्ट्रेस पड़ेगा। तो इस केस में क्या होगा, तो ध्यान देना इस केस में क्या होगा। देखिए अब यहाँ पे आप क्या है, यहाँ पे नहीं देख पाओगे ना, मतलब आप यहाँ पे क्या नहीं देख पा रहे हो, अब आप यहाँ पे जो निकट की चीजें हैं वो नहीं देख पा रहे हो, क्योंकि वो आपकी आंखों के सामने, मतलब आप निकट नहीं देख पा रहे हो, नियर आप नहीं देख पा रहे हो। और जब आप नियर नहीं देख पाते हो तो फिर आपका इमेज का फॉर्मेशन कहाँ पे होता है, तो ध्यान दो, जब आप निकट नहीं देख पाते हो तो इमेज का जो फॉर्मेशन होता है वो रेटिना के पीछे होता है, इसलिए जो इसका आंसर होगा वो होगा आपका बियॉन्ड द रेटिना, की जो प्रतिबिंब बनेगा इसका रेटिना के पीछे बनेगा। आई होप कि आपको ये चीज़ जो है समझ में आई होगी। इस टाइप के क्वेश्चन आपको कुछ भी मिल सकता है। यहाँ से 10 सेंटीमीटर चेंज करके कह दिया, जिन लोगों ने कोर्स परचेज किया है, जिन लोगों ने टेस्ट सीरीज परचेज की है, उनके पेपर और में भी मैंने ये क्वेश्चन डाला था। हो सकता है कि किसी ने क्वेश्चन अटैम्प्ट किया हो, किसी ने नहीं किया हो। तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उससे ज़रूर डिस्कस कर लीजिएगा। तो ये था ओवरऑल इसका एक्सप्लेनेशन। ध्यान दीजिएगा, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अगर आपको इसमें अच्छा स्कोर करना है तो आपको टफ से टफ क्वेश्चन भी आपको करना पड़ेगा, और इस टाइप का एक्सप्लेनेशन आपको NCERT के अंदर भी नहीं मिलेगा, मैं ये भी बता दूं आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी अवतल दर्पण की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर है, इस अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या क्या होगी। तो देखिए, हम यहाँ पे कॉनकेव मिरर की बात करते हैं तो आपको सबसे पहले इनका साइन मालूम होना चाहिए कि जो साइन होता है वो कैसे वेरी करता है। जैसे हम कॉनकेव मिरर की बात करें तो कॉनकेव मिरर में कुछ, कॉनकेव मिरर आपका कुछ इस टाइप से होता है, और इस कॉनकेव मिरर में आप यहाँ से जो भी आपकी लाइट जो बीम्स होती हैं तो वो आपके यहाँ जाके डाइवर्स हो जाती हैं। ये सभी ने चीज़ें पढ़ ली होंगी। और आप अगर इन्हें मीट करवाओगे तो कुछ ये किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आने के बाद ये मीट करती हैं कुछ इस टाइप से। यहाँ पे जब ये यहाँ पे मीट करती हैं इट मीन्स इमेज का फॉर्मेशन आपका इस वाले पॉइंट पे हो रहा होगा, और यहाँ से लेकर और यहाँ तक आप इसे कह सकते हैं कि भाई ये आपका कोई एक है फोकस पॉइंट। अब यहाँ पे थोड़ी ध्यान देने वाली बात यह है कि ये तो अवतल के बारे में हम बात कर रहे हैं, कॉनकेव के बारे में बात कर रहे हैं। जब हम कॉन्वेक्स की बात करते हैं तो कॉन्वेक्स में आपका जो साइन होता है वो कैसे होता है, देखिए ये यहाँ पे आने के बाद ये कन्वर्ज हो जाती हैं। अब कन्वर्ज हो जाती हैं, इट मीन्स जो इमेज का फॉर्मेशन होता है वो आपका इस तरफ होता है। तो हमेशा ध्यान दें कि जब भी हम कॉनकेव मिरर की बात करते हैं तो यहाँ पे जो एफ होता है वो नेगेटिव आता है, और कॉन्वेक्स मिरर की जब भी हम बात करते हैं तो जो एफ होता है वो आपका पॉजिटिव आता है। ये नेगेटिव आता है, ये आपका पॉजिटिव आता है। क्यों आता है, इसके पीछे का रीज़न मैंने आपको बताया, क्योंकि इमेज का फॉर्मेशन आपका अवतल लेंस में कॉनकेव में इस तरफ हो रहा होता है और यहाँ पे आपका इस तरफ हो रहा होता है। जैसे नंबर्स लाइन जो होती है, नंबर्स लाइन में इस तरफ नेगेटिव, इस तरफ हम पॉजिटिव, इसी टाइप से चलते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आपने क्या साइन लिया है। तो साइन जो, अ, कन्वेंशन होते हैं वो हम कुछ इस टाइप से इसे लेते हैं, तो इस चीज़ का विशेष ध्यान दें। बाकी हमें यहाँ पे वक्रता त्रिज्या निकालनी है, तो इसके लिए बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है, एफ इक्वल्स टू हो जाता है आपका आर बाई टू। अब ये आर बाई टू हो गया। अब यहाँ पे जो फोकस है भाई वो आपका नेगेटिव है, मतलब ये माइनस टेन सेंटीमीटर है, ये टेन सेंटीमीटर हो गया और ये आर बाई टू हो गया। तो यहाँ पे रेडियस आपका यहाँ से क्या हो जाएगा, ये टू को आप यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका हो जाएगा आर इक्वल्स टू यहाँ पे ट्वेंटी सेंटीमीटर। अब ये नेगेटिव आ रहा है, तो ध्यान दें तो ये नेगेटिव होगा यहाँ पे, तो इस चीज़ का विशेष ध्यान दें। होता थोड़ी बहुत मिस्टेक इसलिए हो जाती है क्योंकि ये जो क्वेश्चंस होते हैं मैं कहीं से भी इन्हें कट कॉपी पेस्ट करके आप लोगों के सामने नहीं रख देता हूँ। इन क्वेश्चनों को खुद बनाता हूँ, खुद आप लोगों की इंग्लिश में भी इसे कन्वर्ट करता हूँ। चीज़ें यहाँ पे इसलिए आगे पीछे हो जाती हैं, अदरवाइज़ कहीं से भी कट कॉपी पेस्ट करने के बाद मिस्टेक्स होने के चांसेस नहीं रहते हैं, तो इसलिए इनमें थोड़ी बहुत मिस्टेक्स हो जाती हैं, तो इन चीज़ का विशेष ध्यान रहे। बाकी सेंटीमीटर को आप यहाँ पे मीटर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, तो यहाँ पे ये भी चीज़ें हो सकती हैं। बाकी ये था इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करें कि कोई गधा है, उसने क्या किया है, 50 मीटर की ऊंचाई पर कोई उसने बोझ उठाया हुआ है, तो उसका फिर आपको बताना है कि वर्क डन क्या किया भाई उसने। तो कोई देखिए, जब भी हम वर्क डन की बात करते हैं तो काम कब होता है, वर्क इक्वल्स टू होता है आपका फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, यही होता है वर्क डन का फॉर्मूला। इट मीन्स जब आपने कोई फोर्स अप्लाई किया किसी चीज़ पे और वहाँ पे डिस्प्लेसमेंट हुई है, तब बोलोगे भाई कि काम हुआ है। अगर डिस्प्लेसमेंट नहीं हुई है तो आप ये नहीं बोलोगे काम नहीं हुआ है। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। तो लेट सपोज आपके पास कोई डंकी की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं और इसने 50 मीटर की ऊंचाई पे कोई बोझ उठाया हुआ है। लेट सपोज, चलो इसको कुछ इस टाइप से हम यहाँ पे बना देते हैं, ये कोई आपका कुछ इस टाइप से हो गया और इसने यहाँ पे कोई बोझ यहाँ पे उठाया हुआ है। तो क्या ये कोई कार्य कर रहा है? मैंने आपको बताया कि भैया डिस्प्लेसमेंट क्या हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट तो जीरो है, डिस्प्लेसमेंट जीरो है। अगर कोई आपको ये बोले कि किसी ने उठा के अपने सर पे रखा है तो वहां पे हम माने कि कुछ काम हुआ है। तो यहाँ पे इसने यहाँ पे केवल रखा हुआ है, ये ऊपर अपने ऊंचाई पे इसने बोझ को उठाया हुआ है, इसलिए जो यहाँ पे वर्क होगा वो शून्य होगा। बहुत ट्रिकी सा क्वेश्चन है, बहुत इजी इजी से क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है, पर ऐसे क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान दें, उसने केवल उठाया हुआ है इसलिए इसका जो कार्य होगा वो शून्य होगा। 20 किलो के बैग को 20 मीटर की ऊंचाई पे उठाकर पुनः उसी स्थान पर रख दिया जाता है तो किया गया कार्य क्या होगा? तो जैसे मैंने आपको बताया कि वर्क इज इक्वल्स टू क्या होता है भाई, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। कार्य वो होगा जहां पे आपका क्या होगा, फोर्स लगेगा और साथ में क्या करेंगे आप, डिस्प्लेसमेंट। अब आपने क्या किया कि आपने किसी बैग को उठाया, लेट सपोज ये बैग था यहाँ पे, आपने बैग को यहाँ से उठाया, इस बैग को उठाने के बाद आप थोड़ी ऊपर तक लेके गए और दोबारा आपने इस बैग को उठाने के बाद यहाँ पे दोबारा इसी पॉइंट पे आके रख दिया। तो क्या इन्होंने यहाँ पे जो पोजीशन है क्या इसकी चेंज हुई है? बिल्कुल नहीं। जो इसकी पहली पोजीशन थी, जो हम वी वन की हम बात करें और वी टू की बात करें, सेम वही पोजीशन है। आपने इसको उठाया और वहीं वापस रख दिया, it means V one is equals to V two, कोई इसमें चेंजेस नहीं आया। तो डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे क्या हो गई, जीरो हो गई। और जब डिस्प्लेसमेंट जीरो हुई, फोर्स भले आपने कुछ भी अप्लाई किया उस बैग को उठाने के लिए, तो यहाँ पे ओवरऑल जो वर्क डन हो जाएगा वो भी आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसलिए इसकी जो वैल्यू है, जो आंसर है वो भी जीरो आ जाएगा। तो इस छोटे-छोटे क्वेश्चन है, इस टाइप के जो ट्रिकी क्वेश्चन होते हैं ये आपके एग्जाम में पूछे ही पूछे जाएंगे, तो इस टाइप के क्वेश्चन जरूर कर लें।
फाइव किलोग्राम की कोई बॉल ज़मीन से दस मीटर की ऊंचाई पर है, तो पोटेंशियल एनर्जी आपको बतानी है यहाँ पे कि कोई बॉल है उसको फाइव के जी इस ग्राम की, इस मास की आपने हाइट टेन मीटर्स तक उसको ऊपर उठाया है ग्राउंड से, तो क्या होगा इसका पोटेंशियल एनर्जी। तो पोटेंशियल एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है बस आप उसमें लगा देंगे। जो पोटेंशियल एनर्जी होती है भाई वो एम जी एच होती है, यही होती है। हाइट की हम हमेशा बात करते हैं, क्यों? क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी में हमेशा हाइट आती है। जैसे जो रिजर्वायर होता है, मतलब जो डैम का पानी होता है वो भी आपका उसमें पोटेंशियल एनर्जी उसके अंदर होती है। जब आप क्या करते हैं किसी चीज़ को, जैसे हैमर हो गया, हैमर को उठाते हैं तो उसमें भी एक पोटेंशियल एनर्जी आ जाती है। धनुष बाण वाला आपने एग्जाम्पल सुना होगा, उसके अंदर भी पोटेंशियल एनर्जी आती है। क्यों? क्योंकि आप एक्चुअली में उसके अंदर कोई एनर्जी होती है ताकि उसमें कुछ काम करवा सकें। तो यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला आप अप्लाई करेंगे, यहाँ से आंसर फाइंड आउट इजीली कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये जो फाइव है ये एम की वैल्यू आपको गिवन है, एम इक्वल्स टू आपको फाइव दे दिया, हाइट आपको यहाँ पे टेन गिवन है। अब आपको क्या निकालना है, जी, जी की वैल्यू आपको पता है कि जो ग्रेविटी होती है वो nine point eight metre per second minus two, ये इसका जो है आ, फिक्स है। इसमें आप फॉर्मूले में पुट करेंगे, आंसर निकालेंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे फाइव मल्टीप्लाई इसे कर दो nine point eight multiply ten. अगर आप इसे यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपका यहाँ पे नाइन पॉइंट एट। सॉल्व करने की कोशिश करो इसे nine point eight multiply fifty, और यहाँ से अगर आप इसमें देखेंगे तो कितना आ जाएगा फोर नाइन्टी पॉइंट, तो फोर नाइन्टी ये आपका इसका आंसर हो जाएगा। तो ध्यान दीजिए इस टाइप के क्वेश्चन है जो आपको ध्यान करने हैं और इन्हें आपको आना चाहिए करना। अब देखिए यहाँ पे कि एक आपके पास वेव है जिसकी जो आपके पास दे रखी है फ्रीक्वेंसी वो है हंड्रेड हर्ट्ज, वेलोसिटी इसकी दे रखी है आपको two hundred metre per second. What will be its wavelength, आपको लैम्डा फाइंड आउट करना है। अब यहाँ पे इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, देखिए ये, ये ध्यान दीजिए, वेग बराबर हो जाता है आपका यहाँ से आ, तरंग दैर्ध्य, मैं शॉर्ट में लिखूंगा यहाँ पे मल्टीप्लाई आवृत्ति। ये आपको ध्यान देना है। जितने लोगों ने भी आ, एक क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे, जिन्होंने एक कोर्स परचेज किया, अगर आपने वहाँ पे ये क्वेश्चन सॉल्व किए हैं तो आप लोग भी इसे देख सकते हैं अगर आपने ये क्वेश्चन गलत किया है तो। यहाँ पे होगा क्या, v is equals to हो जाएगा आपका लैम्डा मल्टीप्लाई आवृत्ति के लिए कुछ इस टाइप से, इसे न्यू से डिनोट करते हैं, इसको न्यू बोला जाता है। तो इसे ध्यान देना, v और इसमें डिफरेंस होता है। तो v कितना दे रखा है आपको 200, ये v की वैल्यू है, ये वेलोसिटी, ये 200 आपको यहाँ पे गिवन है। लैम्डा आपको फाइंड आउट करना है तो लैम्डा मल्टीप्लाई ये न्यू आपको गिवन है, जो इसकी फ्रीक्वेंसी आवृत्ति 100 आपको गिवन है। अब यहाँ से लैम्डा कितना हो जाएगा 200 divide by 100 equals to lambda, और यहाँ से आपके पास इसका जो आंसर आ जाता है वो आ जाता है 2 मीटर। तो लैम्डा की जो वैल्यू आएगी यहाँ पे वेव लेंथ जिसे हम कह रहे हैं, जिसे तरंग दैर्ध्य, वो 2 मीटर इसका आंसर हो जाएगा। तो ये ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन हैं यार जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इसलिए इनको जो बुक्स हैं आपकी वहाँ पे इनको देखें ज़रूर। छोटे छोटे क्वेश्चन है, छोटे छोटे क्वेश्चन एक एक मिनट के अंदर, एक मिनट से भी कम समय में ये आंसर इनका निकल सकता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे हंड्रेड परसेंट। कुछ न्यूमेरिकल तो आएंगे ही आएंगे और न्यूमेरिकल छोड़ के आप नहीं जा सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस एग्जाम को निकालने के लिए आपको ईजी से ईजी और टफ से टफ क्वेश्चन आपको आने चाहिए। अगेन आप क्या कर रहे हैं, किसी फोर्स लगा रहे हैं टेन न्यूटन का किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर और ऑब्जेक्ट और ट्वेल्व मीटर डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, तो ये वर्क डन आपको बताना है। तो अगेन वही work done W equals to हो जाता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। ये आपको यहाँ पे फॉर्मूला लगाना है, बताना है कि भैया कितना काम हुआ है। तो फोर्स कितना हो गया आपका टेन न्यूटन आप इसमें लगा रहे हैं, एफ की वैल्यू टेन है, डिस्प्लेसमेंट इसमें बारह मीटर हो गया, बारह मीटर डिस्प्लेस डिस्प्लेसमेंट उसमें हो गई, तो कितना आ जाएगा ये वन ट्वेंटी। अब ये वन ट्वेंटी आया तो कितना आया, देखिए ये फोर्स है, फोर्स की यूनिट कितनी होती है, फोर्स की यूनिट होती है न्यूटन, डिस्प्लेसमेंट इसकी यूनिट हो गई मीटर, तो ये आ जाएगा न्यूटन मीटर, तो वन ट्वेंटी न्यूटन मीटर आपका इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे, ये अभी अगेन आपको दे रखा है एक अवतल दर्पण, यानी ये आपको दे रखा है एक कॉनकेव मिरर। इस कॉनकेव मिरर के सामने टेन सेंटीमीटर दूरी पर कोई पर रखे किसी बिंब का तीन गुना आवर्धित वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है, तो प्रतिबिंब दर्पण से कितनी दूरी पर है। देखिए अब इसको चीज़ को थोड़ी ध्यान दीजिएगा, इसको क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। अब ये अवतल दर्पण दे रखा है, ये आपको क्या दे रखा है कि आपको दे रखा है कि भाई आपकी कोई जो ऑब्जेक्ट है वो टेन सेंटीमीटर दूरी पर रखा हुआ है, टेन सेंटीमीटर। इंग्लिश मीडियम वाले ध्यान दें, यहाँ पे ऑलरेडी चीज़ें लिखी हुई है, थोड़ी बहुत इंग्लिश में थोड़ी आगे पीछे इधर उधर हो सकती है, लेकिन आपको समझने के लिए इतनी इंग्लिश तो आ ही जाती होगी कि इतना आपको समझ में आ जाए। तो ये एक्चुअल में आपको ऑब्जेक्ट दे रखा है कि भाई ऑब्जेक्ट कितनी दूरी पे है, तो ये यू की वैल्यू आपको गिवन है टेन सेंटीमीटर। अब ये अवतल दर्पण की हम बात कर रहे हैं, यू की वैसे भी माइनस आता है तो you equals to हो जाएगा आपका माइनस में, ध्यान दें। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे क्या आ जाएगा कि ये कह रहा है आपको कि थ्री टाइम्स लार्जर बन रहा है रियल रिफ्लेक्शन, यानी तीन गुना आवर्धित बड़ा वास्तविक प्रतिबिंब ये बनाता है। तो इस केस में क्या होगा, आपका जो आवर्धन होता है, आवर्धन मतलब जिसे बोला जाता है मैग्नीफाइंग जिसे नाम देते हैं, यहाँ पे इसके लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है m equals to H dash by H equals to minus V by U, ये आपके पास इसका फॉर्मूला होता है। तो ये जो आपको दिया है ना ये m, ये मैग्नीफाई मैग्नीफिकेशन है, मतलब कितना बड़ा कोई जो है वो प्रतिबिंब बन रहा है या इमेज का फॉर्मेशन हो रहा है। तो यहाँ पे जो m होगा ये आपका माइनस ही आएगा, क्योंकि अवतल दर्पण की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो ये m की वैल्यू है, h डैश बाई एच आपको ऑलरेडी माइनस थ्री गिवन है, तो यहाँ पे आप क्या रखेंगे, ये माइनस थ्री हो जाएगा आपका, और यहाँ पे माइनस वी बाई यू की वैल्यू आपको पास माइनस टेन गिवन है, तो यहाँ पे माइनस टेन आप पुट करेंगे, इससे ये साइन कैंसिल हो गया और v की जो वैल्यू आएगी आ जाएगी माइनस थर्टी सेंटीमीटर। तो ये है आपके पास जो आपको यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा थर्टी सेंटीमीटर।
इस टाइप के छोटे छोटे क्वेश्चन आपके पास पूछे जाएंगे, तो ये ऐसे क्वेश्चन जो है आप बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। एक तरंग की आवृत्ति वन किलो हर्ट्ज है। अब देखिए यहाँ पे अभी क्या है, आपको किलो हर्ट्ज दे दिया। इससे पहले वाले क्वेश्चन में जस्ट आपके पास हर्ट्ज था, अभी आपके पास किलो हर्ट्ज दे दिया। वेग आपको दे रखा है यहाँ पे कि भाई जो इसकी वेलोसिटी है वो कितनी होगी। तो आपके पास अगेन फॉर्मूला तो वही रहेगा, v इक्वल्स टू जो हमने भी देखा था लैम्डा मल्टीप्लाई न्यू। ये आवृत्ति है, ध्यान दें ये आवृत्ति है जिसे हम फ्रीक्वेंसी हम नाम दे रहे हैं। ये वन किलो हर्ट्ज है। अब इस वन किलो हर्ट्ज को पहले हर्ट्ज में कन्वर्ट करें। वन किलो हर्ट्ज को हर्ट्ज में कन्वर्ट करने के लिए आपको ये कितना हो जाएगा, थाउजेंड हर्ट्ज ये हो जाएगा। थाउजेंड हर्ट्ज हो गया अभी। अब वेलोसिटी आपको यहाँ गिवन है, ये v की वैल्यू आपको दे रखी है, तो इसको यहाँ पे आप thirty eight hundred metre per second इसको ऐसे रहने दीजिए। यहाँ पे लैम्डा की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है, वेवलेंथ तरंग दैर्ध्य क्या होगी, तो लैम्डा ऐसे रहने दीजिए। आवृत्ति आपको मैंने बता दिया आपको, इसको अभी कितना हुआ ये थाउजेंड हर्ट्ज आपके पास हो गया। तो लैम्डा कितना आ जाएगा यहाँ से thirty eight hundred divide by thousand equals to ये ज़ीरो से इसको हटा दो, इसको इससे हटा दो, और यहाँ पे जो इसकी वैल्यू आ रही है वो आ रही है थ्री पॉइंट एट, इसकी ये वैल्यू आ रही है। तो यहाँ पे जो इसका आंसर होगा आप आंसर मार सकते हैं, ये इसको पॉइंट यहाँ पे जरूर लगा लें इस टाइप से, और इसका आंसर ये वाला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम यहाँ पे बात करते हैं, और एक आयरन बॉल है, उसका जो मास है वो फाइव के जी है। अब इसको क्या करना है आपको कि आप ये फाइव के जी की जो बॉल है आप इसको लेके चले गए यूनिवर्स में, यानी स्पेस में आप चले गए, अंतरिक्ष में आप चले गए। अंतरिक्ष में जाने के बाद आपको इसका फाइंड आउट करना है कि इसका जो है भार क्या होगा, यानी जो इसका वेट मान के चलिए, या फिर हम वैसे तो मास की हम वैसे बात करते हैं, लेकिन देखो इस टाइप का जो क्वेश्चन है ना, ये ऐसे थोड़ी ट्रिकी टाइप के क्वेश्चन होते हैं जो अक्सर एग्जाम में पूछे गए हैं। ये पहली बार ऐसा नहीं होगा कि आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। ये क्वेश्चन ऐसे क्वेश्चन है जो बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं। तो यहाँ पे जो भी मैं आपको क्वेश्चन करवा रहा हूँ ये ऑलरेडी कहीं ना कहीं किसी न किसी एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन है, तो इसलिए ये क्वेश्चन आपको करने बहुत ज़रूरी हैं। तो जब भी हम बात करते हैं वेट की, जैसे सिंपली हम लोग वेट, अ, चेक करते हैं, लेकिन हम कहते हैं भाई मैं पचास किलो का हूँ या फिर मैं, अ, साठ किलो का हूँ, इस टाइप से ही हम कोई बात करते हैं। तो वेट की हम जब भी बात करते हैं तो हमेशा ध्यान दें कि वेट जब भी होता है तो वो होता है मास इंटू ग्रेविटेशन के, मतलब वेट जब भी होता है वो ग्रेविटेशन भी उसमें इंक्लूड होता है। जब भी आप किसी वेइंग मशीन में अपना वेट चेक करते हैं तो ग्रेविटी भी उसमें इंक्लूड होती है। लेट सपोज ये आपका कोई वेइंग मशीन है जहाँ पे आप अपना वेट चेक कर रहे होते हैं, या आप यहाँ पे खड़े हो गए तो यहाँ पे आपका मास तो है, मास मतलब जितने पदार्थ से मिलके आप बने हो वो तो है, लेकिन कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे ग्रेविटी भी अपनी ओर खींच रही है, क्योंकि आप अर्थ में खड़े हुए हो और अर्थ में आपका कहीं ना कहीं गुरुत्वाकर्षण बल भी है। तो यहाँ पे ये ओवरऑल आपके पास जो वेट होता है इसके साथ मिलके आपका वेट आता है, ठीक। तो ये वाला जो कॉन्सेप्ट है आपको यहाँ पे ये वाली चीज़ें लगानी है। तो यहाँ पे होगा क्या कि जो आपको भार बताना है इसका कि भैया वेट क्या होगा बेसिकली, तो यहाँ पे मास देखिए फाइव के जी है यहाँ पे, तो एम की वैल्यू यहाँ पे फाइव हो गई। अब देखिए हम बात कर रहे हैं यहाँ पे अंतरिक्ष की, तो अंतरिक्ष में जो ग्रेविटी हो जाती है वो ज़ीरो हो जाती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे गुरुत्वाकर्षण बल नहीं है, ग्रेविटी ज़ीरो है, और ग्रेविटी ज़ीरो है तो मतलब जी की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी और ओवरऑल जो वेट आ जाएगा तो वो ज़ीरो आ जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि किसी भी व्यक्ति का या किसी भी बॉल का हो सकता है, उसका जो भार होगा, जो वो वेट जो होगा वो होगा शून्य। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको अक्सर पूछ लिए जाते हैं। इसी टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछ लिया कि भाई पाँच किलोग्राम की कोई बॉल है, उस पाँच किलोग्राम की बॉल को आप जो है आप अर्थ पे हैं, अर्थ से लेकर आप चले गए किसी मून में, या आप चले गए मून में चले गए, चंद्रमा पे चले गए। अब पाँच किलोग्राम की बॉल है यहाँ पे अर्थ पे और इसको लेके चले गए आप मून में, अब बताइए इसका वेट क्या होगा। तो इसके लिए सिंपल सी कहानी है कि कभी भी आपको इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है तो वन बाई सिक्स से उसे डिवाइड करना है। जैसे कोई हो सकता है अर्थ पे किसी का सिक्सटी के जी किसी का वेट हो, ठीक, अब इसको सिक्सटी के जी वाला चला गया यहाँ कहीं मून पे चला गया हो, तो मून पे इसका वेट क्या हो जाएगा, तो वो डिवाइडेड बाई सिक्स हो जाता है, वन बाई सिक्स हो जाता है किसी भी जो भी उसका वेट होता है, मतलब सिक्सटी बाई सिक्स इसका आंसर जो भी आएगा, मतलब वहाँ पे वो व्यक्ति जो होगा वो दस के जी का होगा। तो यहाँ पे इतना भार कम हो जाता है, क्यों? क्योंकि ग्रेविटी वहाँ पे कम है, गुरुत्वाकर्षण बल कम है। ग्रेविटी किसके ऊपर डिपेंड करती है? ग्रेविटी डिपेंड करती है भाई कि कोई चीज़ कितनी भारी है वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे अब अर्थ का जो मास है वो ज़्यादा है, मास मतलब जो भार है, वेट हम कहेंगे जिसे मास मतलब जिस चीज़ से वो मिलके बनी हुई है, लेकिन जो मून है, मून का जो मास है वो एज़ कंपेयर टू इस अर्थ के वो कम है। तो यहाँ पे ओवरऑल जो वेट होता है वो यहाँ पे कुछ यहाँ पे इस टाइप का ये वेट हो जाएगा। तो ये चीज़ें हैं जो आपको ध्यान देनी है। और यहाँ पे जो लास्ट क्वेश्चन है हम बात करेंगे, यहाँ पे एक बल्ब है वो 200 जूल विद्युत ऊर्जा 20 सेकंड में व्यय करता है, मतलब 200 जूल जला रहे उसे 20 सेकंड में व्यय करता है, मतलब 20 सेकंड में वो 200 जूल जो उसका कंजम्पशन है वो होता है। तो इसकी आपको बतानी है शक्ति यानी पावर बताना आपको, इसकी पावर क्या होगी। तो देखिए यहाँ पे दो चीज़ें हमें गिवन है, ये 200 जूल विद्युत ऊर्जा दे रखा है, मतलब हमारे पास ये क्या चीज़ गिवन है, हमें वर्क पता है, हमें W की वैल्यू हमें मालूम है कि W जो हमें दे रखा है भाई वो है मेरे पास 200 जूल। अभी ये टी टाइम दे रखा है मुझे 20 सेकेंड, कि 20 सेकेंड में ये सब कुछ हो रहा है, तो ये 20 सेकेंड टी हो गया। अब आपको क्या निकालना है, यहाँ से शक्ति निकालनी, इट मीन्स पावर आपको फाइंड आउट करनी है। तो पावर का जो फॉर्मूला होता है वो कई फॉर्मूले होंगे, आपका P equals to V I होता है, लेकिन जो यहाँ पे चलेगा वो चलेगा V is equals to W by T, इस टाइप का आपके पास यहाँ पे ये होगा। और यहाँ पे आप वैल्यूज पुट करेंगे 200 डिवाइड बाई 20, तो यहाँ से ये कट गया और यहाँ पे आपके पास आ गया 10। अब किस में आएगा ये, वॉटेज में आएगा, क्योंकि हम शक्ति की यहाँ पे बात कर रहे हैं, तो इसका जो आंसर होगा ये आंसर हो जाएगा। तो ये था ओवरऑल जो चीज़ें मैंने आपको डिस्कस की हैं। अब देखिए एक चीज़ मैं आपसे और यहाँ पे एक चीज़ डिस्कस कर लेता हूँ सो that कि आपको इसमें कोई प्रॉब्लम ना हो। लेट सपोज हमने इस क्वेश्चन की बात की थी कि कोई जो गधा है उसने धरती से 50 मीटर की ऊंचाई पर बोझ उठा के रखा है, तो हमेशा ध्यान दीजिए, वैसे आपके पास ये होता नहीं है, अ, मैंने जैसे आपको बताया जो वर्क डन कभी भी हम बात करते हैं तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं, यानी विस्थापन की हम बात करते हैं। ये कभी कहीं आपको ये एस भी लिखा होगा तो इसमें कंफ्यूज, अ, मत होइएगा। तो जब आपके पास कोई चीज़ परपेंडिकुलर में होती है ना, जैसे लंबवत जिसे हम कहते हैं कि जैसे आपका कोई ये व्यक्ति है, यहाँ पे ये कोई व्यक्ति है, इस व्यक्ति ने क्या किया है, सर पे कोई बोझ उठा के रखा है इस टाइप से यहाँ पे। तो इसके केस में अगर आपको बोला गया कि ये व्यक्ति जो है बोझ लेके चल रहा है, आगे की तरफ ये चल रहा है, इस केस में अगर आपको बताना है कि वर्क कितना होगा इस केस में, तो फिर इस केस में भी जो वर्क हो जाता है वो जीरो हो जाता है। क्यों, यहाँ पे आपका एफ कॉस थीटा, यहाँ पे ये वाला यहाँ पे एंगल का फॉर्मेशन होता है, थीटा की वैल्यू जो होती है वो जीरो हो जाती है, थीटा 90 होता है और जो कॉस 90 की वैल्यू होती है, कॉस 90 आपका क्या हो जाता है, ये जीरो हो जाता है। जीरो मल्टीप्लाई समथिंग जो भी करेगा ओवरऑल आपका जो आ जाएगा वैल्यू वो जीरो आ जाएगी, तो मतलब वर्क डन जीरो होता है। हो सकता है किसी को ये चीज़ें समझ में ना आ रही हो, इस टाइप का क्वेश्चन आपके पास वैसे है नहीं, पर हो सकता है थोड़ी सी आपके पास थोड़ी, अ, ये कि एज ए नॉलेज चेक करने के लिए आपको दे दे, क्योंकि ऐसा नहीं है कि ये क्वेश्चन नहीं आ सकता है, ये डिपेंड करता है आपके, अ, जो भी आपने जो चीज़ें पढ़ी है उस बिहाफ पे आप इस क्वेश्चन को निकाल सकते हैं। तो ये चीज़ें ध्यान दीजिएगा, जब लंबवत कोई चीज़ होती है तो भी आपका जो वर्क डन होगा वो आपका जीरो ही होता है। तो ओवरऑल ये था इस वीडियो के अंदर। I hope कि आपको कुछ तो चीज़ें यहाँ पे सीखने को मिली होंगी। तो अगर आपको कुछ भी चीज़ें सीखने को मिली हैं तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगेन जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको फ्यूचर में नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो इस वीडियो में इतना ही, हम मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care and thanks to all.